Hello students, maths class fifth. आज का हमारा टॉपिक है factors and multiples. Factors and multiples के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम पढ़ते हैं Factors. Factors क्या होते हैं? A factor of a number is an exact divisor of that number. Factor क्या होते हैं? किसी भी नंबर के factor is an exact divisor of that number, उसी के एग्जैक्ट डिवाइजर होते हैं। यानी कि वो उस नंबर को क्या, अगर हम किसी नंबर के फैक्टर निकाल रहे हैं तो वो जो उस नंबर के फैक्टर होंगे वो क्या करेंगे, उसको एग्जैक्ट डिवाइज करेंगे। एग्जैक्ट डिवाइड, डिवाइड करेंगे मीन्स उसको पूरा पूरा वो डिवाइड करेंगे, रिमाइंडर क्या बचेगा, जीरो बचेगा। अगर हम किसी नंबर के फैक्टर निकाल रहे हैं तो उसको पूरा पूरा डिवाइड करेंगे, यानी कि उन नंबर्स की टेबल में वो नंबर आना चाहिए जिसके हम फैक्टर निकाल रहे हैं। तो हम यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पे सिक्स लेते हैं, तो सिक्स को हम कैसे लिखेंगे, टू मल्टीप्लाई थ्री, इस टाइप से हम लिख सकते हैं। सिक्स को हम कैसे लिख सकते हैं, टू मल्टीप्लाई थ्री। तो ये क्या हो गए, सिक्स के, सिक्स के टू एंड थ्री क्या हो गए, Factors. टू एंड थ्री क्या हो गए, Factors ऑफ सिक्स। ये टू के क्या होंगे, Factors, क्योंकि जब हम टू की टेबल पढ़ते हैं तो सिक्स को वो पूरा पूरा डिवाइड करते हैं, टू टू क्या करते हैं, सिक्स को पूरा पूरा डिवाइड करते हैं, और थ्री थ्री भी सिक्स को पूरा पूरा डिवाइड करते हैं। टू की टेबल में भी सिक्स आता है, थ्री की टेबल में भी सिक्स आता है। तो यानी कि ये नंबर्स क्या है, जो फैक्टर किसी भी नंबर के एग्जैक्ट डिवाइजर को, को क्या होते हैं, उसके फैक्टर होते हैं। यानी कि इस नंबर को ये एग्जैक्ट डिवाइड करते हैं, टू भी इसको एग्जैक्ट डिवाइड करता है, थ्री भी इसको एग्जैक्ट डिवाइड करता है। वही क्या होते हैं उसके फैक्टर। अगर हम अदर फैक्टर देखे जाए तो फैक्टर ऑफ सिक्स के ओनली टू एंड थ्री ही इसके फैक्टर नहीं होते। तो फैक्टर ऑफ सिक्स और कौन कौन से होते हैं, वन, वन उसका फैक्टर होगा क्योंकि वन की हम टेबल देखते हैं, काउंटिंग होती है, वन की टेबल वन वन जा वन, वन टू जा टू, वन थ्री जा थ्री, वन सिक्स जा सिक्स आएगा। तो यानी कि वन की टेबल में भी सभी आते हैं, वन की टेबल में सभी नंबर आते हैं, तो वन क्या होगा, सभी का फैक्टर होगा। सिक्स का फैक्टर एक क्या होगा, वन। उसके बाद हम चेक करेंगे कि सिक्स किस किन किन नंबर की टेबल में सिक्स आ रहा है। उसके बाद ये चेक करेंगे हम सिक्स किसकी, वन के बाद टू की टेबल में आता है तो टू भी इसका फैक्टर है क्योंकि टू थ्री जा सिक्स आता है। टू के बाद थ्री, थ्री की टेबल में सिक्स आता है, हाँ जी आता है, तो थ्री भी क्या हो गया, इसका फैक्टर हो गया क्योंकि थ्री भी क्या करेगा, सिक्स को एग्जैक्ट डिवाइड करेगा, पूरा पूरा डिवाइड करेगा, रिमाइंडर क्या बचेगा, जीरो बचेगा। उसके बाद थ्री के बाद फोर, फोर की टेबल में सिक्स आता है, नहीं आता, फोर क्या नहीं करता, इसको एग्जैक्ट डिवाइड नहीं करता, तो फोर क्या नहीं होगा, सिक्स का फैक्टर नहीं होगा। फाइव इसका फैक्टर नहीं होगा क्योंकि फाइव इसको एग्जैक्ट डिवाइड नहीं करता, फाइव की टेबल में भी सिक्स नहीं आता। उसके बाद फाइव के बाद सिक्स, सिक्स भी क्या होगा, इसका फैक्टर होगा क्योंकि सिक्स, सिक्स की टेबल में आता है, फर्स्ट नंबर पे ही आता है, तो सिक्स भी क्या होगा, इसका फैक्टर। उसके बाद सेवन एट किसी की टेबल में भी सिक्स नहीं आएंगे, सिक्स से बड़ा कोई भी इसका फैक्टर नहीं होगा क्योंकि किसी भी नंबर का फैक्टर क्या होता है, वन और नंबर इटसेल्फ तो इटसेल्फ होते हैं, और क्या होता है, उस नंबर से बड़ा नहीं होता, उस नंबर से क्या होगा, स्मॉल होगा। अगर किसी नंबर के हम फैक्टर निकाल रहे हैं तो वो क्या होंगे, उस नंबर से स्मॉल होंगे, उस नंबर से बड़े नहीं होंगे, उसके इक्वल होंगे और उससे स्मॉल होंगे। यानी कि जैसे हमने सिक्स के फैक्टर निकाले तो उससे स्मॉल है और उसके इक्वल है, सिक्स से बड़ा तो कोई इसका फैक्टर नहीं है। ऐसे ही हम एट के, नाइन के, टेन के किसी भी नंबर के फैक्टर निकाल रहे हैं और भी कोई और बड़ा नंबर लेते हैं उनके फैक्टर निकाल रहे हैं तो वो क्या होंगे, उससे स्मॉल होंगे और उसके इक्वल होंगे, उससे बड़े नहीं होंगे। फैक्टर्स क्या होते हैं, उससे स्मॉल एंड इक्वल, उससे बड़े फैक्टर उस किसी भी नंबर के नहीं होते। तो हम किसी और कोई और नंबर ले लेते हैं, यहाँ पे हम निकालते हैं Factors ऑफ एट, एट के निकालेंगे। Factors ऑफ एट के फैक्टर हम निकालते हैं तो एट के फैक्टर क्या होंगे, वन तो क्या होता है, सभी का फैक्टर होता है, वन सभी का फैक्टर होता है क्योंकि वन की टेबल में सभी आते हैं, वन एंड नंबर इटसेल्फ यानी कि वन और एट, वन और एट, एट के फैक्टर निकाले हैं, वन और एट तो सभी के फैक्टर होंगे क्योंकि वन एंड नंबर इटसेल्फ सभी के फैक्टर होते हैं। उसके बाद हम चेक करेंगे एट को, एट को चेक करेंगे कि ये किन किन की टेबल में आ रहा है, वो इसके फैक्टर होंगे, ये जिस जिस की टेबल में आ रहा है, जो जो नंबर इसको एग्जैक्ट डिवाइड कर रहे हैं वही क्या होंगे, इसके फैक्टर्स होंगे। एट को हम वन के बाद हम टू की टू पे चेक करते हैं, वन के बाद टू आता है तो हम टू पे ही चेक करेंगे कि एट एग्जैक्ट डिवाइड डिविजिबल है या नहीं। टू की टेबल में एट आता है, टू फोर जा एट होते हैं, एग्जैक्ट डिवाइड करता है एट टू से, तो इसका टू भी फैक्टर होगा। उसके बाद थ्री पे चेक करेंगे, थ्री की टेबल में एट नहीं आता, यानी कि थ्री इसको एग्जैक्ट डिवाइड नहीं करता तो थ्री इसका फैक्टर नहीं होगा। उसके बाद क्या आता है फोर, फोर टू जा क्या होते हैं एट, यानी कि फोर भी क्या होगा, एट का फैक्टर होगा, क्योंकि फोर भी इसको क्या करता है, एट को एग्जैक्ट डिवाइड करता है, फोर की टेबल में भी एट आता है। फोर के बाद हम फाइव पे चेक करेंगे, फाइव की टेबल में एट नहीं आता। उसके बाद सिक्स पे चेक करेंगे, सिक्स की टेबल में भी एट नहीं आता, सेवन की टेबल में भी नहीं एट नहीं आता, और एट, उसके बाद क्या होगा एट, यानी कि एट की टेबल में भी एट आता है। तो यानी कि Factors ऑफ एट क्या हो गए, one two four and eight. One और नंबर इटसेल्फ उसके फैक्टर होते हैं और उसके अलावा भी उस नंबर के फैक्टर हो सकते हैं, और क्या होंगे फैक्टर, क्या होंगे उस नंबर से इक्वल और उससे स्मॉल। एट से बड़ा इसका कोई और फैक्टर नहीं होगा। एट के बाद हम इसे आगे चेक नहीं करेंगे, उसी नंबर तक हम उसको चेक करेंगे कि वो किस किस नंबर, किन किन नंबर की टेबल में वो नंबर आता है। तो हमने एट तक इसे चेक किया क्योंकि एट के बाद तो एट किसी भी नंबर की टेबल में नहीं आएगा, एट तक ही उसके फैक्टर होंगे, उस नंबर के इक्वल ही उसके फैक्टर होंगे या उससे स्मॉल। हाँ जी, रूल्स पढ़ेंगे हम अभी। रूल्स हम इसके लिए फैक्टर्स के लिए क्या क्या रूल्स हैं। फर्स्ट रूल है one is a factor of all the number. One क्या होता है, सभी नंबर्स का फैक्टर होता है। अभी हमने निकाला Factors ऑफ सिक्स निकाले, Factors ऑफ एट निकाला, तो वन सभी का फैक्टर होता है। अब हम यहाँ पे आपके लिए निकाल रहे हैं Factors ऑफ फाइव निकाल रहे हैं, factors of five, factors of five निकालते हैं तो फाइव, अ, क्या होगा इसके फैक्टर, एक तो इसका फैक्टर होगा वन एंड सेकंड टू, अ, इसको सेम ऐसे ही हम इसको भी चेक करेंगे कि फाइव किस किस की टेबल में आता है, टू की टेबल में फाइव नहीं आता, टू से एग्जैक्ट डिविजिबल नहीं है अगर इसकी टेबल में नहीं आता तो थ्री की टेबल में भी फाइव नहीं आता, फोर की टेबल में भी फाइव नहीं आता, उसके बाद फाइव किसकी टेबल में आएगा, फाइव की टेबल में। और फाइव से आगे तो हम चेक करेंगे ही नहीं क्योंकि फाइव के फैक्टर कहाँ तक होते हैं, सिर्फ उसी नंबर तक होते हैं, उससे बड़े नहीं होते। तो वन और फाइव इसके फैक्टर हो गए, फैक्टर ऑफ फाइव क्या हो गए, वन एंड फाइव। तो यहाँ पे one is a factor of all the numbers, तो यानी कि वन क्या होगा, सभी के फैक्टर होंगे, या वो नंबर किसी की, किसी भी नंबर की टेबल में आता है या नहीं आता, क्योंकि फाइव क्या है, सिर्फ फाइव की टेबल में आता है और किसी नंबर की टेबल में नहीं आता। ऐसे बहुत सारे नंबर्स हैं, जैसे प्राइम नंबर होते हैं फाइव है, सेवन है, फाइव सेवन इलेवन थर्टीन, ये नंबर्स क्या होते हैं, सिर्फ, अ, खुद की टेबल में आते हैं, किसी की टेबल में नहीं आते, लेकिन उनका फैक्टर्स वन जरूर होगा क्योंकि वन सभी का फैक्टर होता है। One is the factor of all numbers, one, one क्या होता है, सभी का फैक्टर होता है। किसी भी नंबर के हम फैक्टर निकालें तो वन उसका फैक्टर जरूर होगा। तो सबसे पहले हम फैक्टर में क्या लिखेंगे, वन ही लिखेंगे क्योंकि वन सभी का फैक्टर होता है। हाँ जी, second, every number is a factor of itself. Every number यानी कि हर एक नंबर क्या होता है, खुद का ही फैक्टर होता है इटसेल्फ। जैसे हमने क्या किया, सिक्स के फैक्टर निकाले तो सिक्स इसका फैक्टर था, फैक्टर ऑफ एट हमने निकाले तो एट इसका फैक्टर आ रहा था, फैक्टर ऑफ फाइव निकाले तो फाइव इसमें इस फाइव का फैक्टर फाइव भी आ रहा था, यानी कि इटसेल्फ नंबर, वो नंबर जिस भी नंबर के हम फैक्टर निकाले, मान लो हमने ट्वेंटी एट के फैक्टर निकाले तो ट्वेंटी एट भी उसका फैक्टर होगा ट्वेंटी एट का। तो नंबर इटसेल्फ भी क्या होते हैं, उसके फैक्टर होते हैं। Every, now third, number of factors are finite. क्या होते हैं, number of factors are finite. Finite क्या होते हैं, जिनको हम काउंट कर सके, <coughs> सॉरी, फाइनाइट होते हैं जिनको हम काउंट कर सके, यानी कि जब किसी भी नंबर्स के हम फैक्टर निकाल सकते हैं, निकाल रहे हैं, तो ये नहीं है कि उसके फैक्टर क्या आ रहे हैं, इनफाइनाइट आ रहे हैं, हमें नहीं पता कि वो कितने आ रहे हैं, उन वो क्या होते हैं, उनको हम काउंट कर सकते हैं, हमें पता होता है कि इस नंबर के फैक्टर इतने आ रहे हैं या किसी के फैक्टर ज्यादा आ रहे हैं या फिर किसी के फैक्टर कम आ रहे हैं, लेकिन वो क्या होते हैं, काउंटेबल होते हैं। ये नहीं है कि वो अनकाउंटेबल होते हैं, वो क्या होते हैं, काउंटेबल होते हैं, यानी कि फाइनाइट होते हैं, उनको हम काउंट कर सकते हैं, उनकी एक लिमिट होती है। हाँ जी, four, factors are equal to be और less than the numbers. Factors क्या होते हैं, इक्वल होते हैं उस नंबर के, जिस भी नंबर के हम फैक्टर्स निकाल रहे हैं उसके इक्वल होते हैं और उससे लेस होते हैं। ये भी यही बात हम जो बार बार यहाँ पे रिपीट कर रहे हैं कि फैक्टर्स क्या होते हैं, आ, उसके इक्वल, किसी भी नंबर के हम फैक्टर निकाल रहे हैं उसके इक्वल होते हैं और उससे लेस होते हैं। जैसे ही हमने सभी नंबर्स के फैक्टर निकाले तो वो क्या हो गए, उसके इक्वल हो गए और लेस हो गए। यहाँ पे हम निकालते हैं फैक्टर्स ऑफ ट्वेल्व। आपको एक एग्जाम्पल और देते हैं।
Factors of twelve हम निकालेंगे। तो वन क्या होता है? सभी का फैक्टर होता है। रूल नंबर वन के अकॉर्डिंग वन क्या होता है? फैक्टर होता है सभी का, क्योंकि वन की टेबल में सभी नंबर आते हैं। तो ट्वेल्व भी आएगा तो वन क्या हो गया? सभी का फैक्टर हो गया। Every number is factor of itself. Twelve भी क्या होगा? इसका फैक्टर होगा। ट्वेल्व भी इसका फैक्टर होगा। ट्वेल्व भी हम लिख लेते हैं यहाँ पे। उसके बाद हम ट्वेल्व के फैक्टर निकाल रहे तो हम चेक करेंगे ट्वेल्व किस किस की टेबल में आ रहा है। वन के वन पे आ गया। वन के बाद ट्वेल्व किसकी टेबल में आ रहा है? टू की टेबल में। टू सिक्स जा ट्वेल्व, सिक्स नंबर पे आता है तो टू की टेबल में भी ट्वेल्व आ रहा है। उसके बाद हम चेक करेंगे थ्री, थ्री की टेबल में ट्वेल्व आता है। हाँ जी आता है, क्योंकि थ्री फोर जा ट्वेल्व होते हैं, यानी कि थ्री पे भी एग्जैक्ट डिवाइड करेगा। उसके बाद हम चेक करेंगे फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, यानी कि फोर की टेबल में भी क्या आता है? ट्वेल्व आता है। फोर के बाद फाइव पे चेक करेंगे, फाइव की टेबल में ट्वेल्व नहीं आता। फाइव, फाइव के बाद सिक्स पे, सिक्स टू जा ट्वेल्व होते हैं, सिक्स की टेबल में ट्वेल्व आया तो सिक्स भी इसका फैक्टर हो गया। सिक्स के बाद सेवन, सेवन की टेबल में ट्वेल्व नहीं आता तो सेवन इसका फैक्टर नहीं होगा। सेवन के बाद एट, एट की टेबल में ट्वेल्व नहीं आता, एट भी इसका फैक्टर नहीं होगा। नाइन की टेबल में भी नहीं आता, टेन की टेबल में भी ट्वेल्व नहीं आता, इलेवन की में भी नहीं आता। उसके बाद ट्वेल्व किसकी टेबल में आएगा? ट्वेल्व की टेबल में। ट्वेल्व की टेबल में ट्वेल्व आएगा तो हमने ट्वेल्व ऑलरेडी यहाँ पे लिख दिया था स्टार्टिंग में, जब हमने ये रूल्स पढ़ा था कि नंबर क्या होता है, इटसेल्फ उसका फैक्टर होता है, तो हमने यहाँ पे ट्वेल्व लिख दिया। तो यानी कि ट्वेल्व का फैक्टर क्या हो गया? ट्वेल्व भी हो गया। तो factors are equal to be less than the number. तो फोर्थ नंबर रूल पढ़ रहे थे हम, क्या होता है कि factors जब हम किसी नंबर के फैक्टर निकाल रहे होते हैं तो वो क्या होता है, उस नंबर के इक्वल होता है और उससे लेस होता है। तो हम यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं तो फैक्टर क्या है, सभी ट्वेल्व से लेस है, ट्वेल्व के इक्वल है, और बाकी सभी फैक्टर क्या है, ट्वेल्व से लेस है। वन टू थ्री फोर सिक्स सभी ट्वेल्व से लेस है। ट्वेल्व से बड़ा कोई ऐसा नंबर नहीं होगा जो इसका फैक्टर होगा। हाँ जी, अब हम करेंगे मल्टीपल्स। मल्टीपल्स क्या होते हैं? Number is a multiples of each of its factor. एक नंबर क्या होता है? मल्टीपल होता है ईच ऑफ इट्स फैक्टर। उसके सभी factors का क्या होता है? नंबर मल्टीपल होता है। पीछे हमने फैक्टर निकाले थे, फैक्टर निकाले थे तो फैक्टर जिस भी नंबर के हम फैक्टर निकाल रहे हैं तो फैक्टर क्या, factors का क्या होता है, वो नंबर मल्टीपल होता है। जैसे हमने क्या लिया था, एक एग्जांपल लिया था कि six is equal to two multiply three, two multiply किया था, टू सिक्स को हमने कैसे, क्या फैक्टर बनाए थे सिक्स के लिए हमने टू एंड थ्री, यानी कि टू मल्टीप्लाई थ्री क्या लिया था हमने, इसके फैक्टर लिए थे। क्या लिखा था हमने, factors ऑफ सिक्स क्या होते हैं, two and three factors of six, ये क्या हो गए, factors ऑफ सिक्स हो गए। लेकिन ये क्या होगा, सिक्स क्या होगा, जो सिक्स है वो होगा multiples of two and three, multiples of टू एंड थ्री इनका क्या होगा? मल्टीपल्स होगा। टू का मल्टीपल्स भी सिक्स होगा एंड थ्री का मल्टीपल्स भी सिक्स होगा। जैसे कि डेफिनेशन बोला कि एक नंबर क्या होता है? मल्टीपल होता है of each of its factor यानी कि वो नंबर मल्टीपल होता है उसके सभी Factors का। सिक्स के जितने भी Factors आते हैं, उन सभी का मल्टीपल क्या होगा? सिक्स होगा। जैसे टू एंड थ्री क्या थे? फैक्टर ऑफ़ सिक्स थे। और ऐसे ही सिक्स क्या होगा? Multiples of two and three यानी कि इन सभी का क्या होगा? जो इसके फैक्टर आएँगे सिक्स के जो फैक्टर आएँगे, उनका सिक्स क्या होगा? मल्टीपल होगा। जैसे कि हम क्या निकालेंगे? हमें बोला जाए कि टू के मल्टीपल्स निकालो तो टू के मल्टीपल्स हम कैसे निकालेंगे? टू की मल्टीप्लाई करेंगे। टू की मल्टीप्लाई वन के साथ करेंगे टू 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 जा फोर टू थ्री जा सिक्स टू फोर जा एट अप टू सोन ऐसे चलते जाएँगे, यानी कि वन फोर सिक्स एट ये सभी क्या आएँगे? टू के मल्टीपल्स। क्या होंगे ये टू के मल्टीपल्स? यानी कि मल्टीप्लाई करने के बाद जो नंबर्स आ रहे हैं, वन के बाद टू से पहले टू टू के मल्टीपल्स निकाल रहे हैं, मल्टीपल्स ऑफ़ टू निकाल रहे हैं, मल्टीपल्स ऑफ़ टू निकाल रहे हैं, यानी कि टू की वन के साथ मल्टीप्लाई करने के बाद जो नंबर आ रहा है, टू की टू के साथ, थ्री के साथ, फोर के साथ, ऐसे ही ये सीक्वेंस क्या होगा, चलता जाएगा। यानी कि फाइव के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करने के बाद जो नंबर आते जाएँगे वो क्या होंगे, उसके मल्टीपल्स होंगे। जैसे हम यहाँ पे टू, हमने बोला कि multiples of two and three, six क्या है, multiples of two and three, तो टू का मल्टीपल्स है सिक्स, ये देखो टू की जब हमने टेबल टू को, टू के मल्टीपल्स अब जब हमने निकालने शुरू किए तो सिक्स आ रहा है उसमें, तो ये क्या हो गया, सिक्स इसका मल्टीपल होगा। ऐसे ही हम जब हम थ्री के मल्टीपल्स निकालेंगे, थ्री के मल्टीपल्स कौन से होंगे, जैसे थ्री की टेबल, क्योंकि यहाँ पे देखो टेबल ही बन रही है, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो उसकी टेबल क्या होती है, उसके मल्टीपल्स होते हैं। किसी भी नंबर के मल्टीपल क्या होते हैं, जैसे उसकी टेबल होती है वो उसके होते हैं मल्टीपल्स। लेकिन ये नहीं सोचना कि आपने अगर टेन तक ही पढ़ते हैं हम table two ten two ten या ट्वेंटी, तो वहाँ तक ही उसके मल्टीपल होंगे, नहीं, उसके मल्टीपल्स क्या होंगे, टेन से भी आगे उसके मल्टीपल्स चलते रहते हैं। जैसे two multiply eleven, two multiply eleven करेंगे ट्वेंटी टू आएगा, वो भी क्या होगा, टू का मल्टीपल होगा। टू मल्टीप्लाई ट्वेल्व करेंगे ट्वेंटी फोर आएगा, वो भी उसका मल्टीपल होगा। अप टू सोन आगे तक जहाँ तक हमारी काउंटिंग चलती रहती है वहाँ तक हम मल्टीपल्स निकाल सकते हैं। मल्टीपल कोई फाइनाइट नहीं होते, वो अनकाउंटेबल होते हैं, उनको हम काउंट नहीं कर सकते। किसी भी ना कोई और नंबर के हम मल्टीपल्स निकाल लो तो मल्टीपल्स ऑफ अगर, अगर आपको बोला जाए कि मल्टीपल्स ऑफ सेवन निकालो तो सेवन के मल्टीपल्स क्या होंगे, सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, अप टू सोन ऐसे क्या चलते जाएंगे, इसकी जो टेबल है वो उसके क्या होंगे, मल्टीपल्स होंगे। आगे ये नहीं है कि सेवेंटी पे जाके ओवर हो जाएंगे, सेवेंटी पे जाके खत्म नहीं होंगे, सेवेंटी के बाद सेवेंटी सेवन है, सेवेंटी सेवन के बाद एटी फोर है, आगे क्या आते हैं इस टाइप से हम सेवन सेवन उनमें आगे प्लस करते जाएंगे, सेवन आगे हम उनकी मल्टीप्लीकेशन करते जाएंगे तो वो इसके मल्टीपल्स निकलते जाएंगे। तो इस टाइप से हम मल्टीपल्स निकालते हैं। मल्टीपल्स क्या होते हैं, उनकी टेबल। तो रूल्स है इसके लिए, number of multiples are finite. Number of multiples are finite, यानी कि नंबर ऑफ मल्टीपल्स क्या होते हैं, फाइनाइट होते हैं। Factors में हमने, सॉरी, इनफाइनाइट होते हैं। Number of multiples are infinite, infinite होते हैं यानी कि हम इन्हें काउंट नहीं कर सकते। मल्टीपल्स, मल्टीपल्स क्या है, आगे निकलते रहते हैं, उस नंबर की हम आगे मल्टीप्लाई करते जाएंगे तो उसके आगे मल्टीपल्स निकलते जाएंगे। Factors में हमने पढ़ा था कि वो फाइनाइट होते हैं यानी कि वो काउंटेबल होते हैं, आ, लेकिन मल्टीपल्स क्या होते हैं, इनफाइनाइट होते हैं। आगे इनकी मल्टीपल्स चलते रहते हैं, किसी भी नंबर के हम मल्टीपल्स निकालते रहते हैं तो वो अप टू सोन आगे तक चलते जाएंगे, उनकी कोई निश्चित सीमा नहीं होती कि कहाँ तक निकालने हैं हमने, वो आगे तक बढ़ते रहते हैं। हाँ जी, सेकेंड रूल है multiples are either equal और greater than the number. Multiples क्या होते हैं, आइदर इक्वल, या तो उस नंबर के इक्वल होते हैं और ग्रेटर देन द नंबर, या फिर उससे ग्रेटर होते हैं। जैसे हमने सेवन के मल्टीपल्स निकाले तो सेवन का मल्टीपल सेवन होगा इसका मल्टीपल, क्योंकि सेवन वन जा क्या होता है, सेवन वन जा सेवन ही होता है, सेवन वन जा सेवन ही होता है, तो सेवन इसका मल्टीपल होगा। और क्या होते हैं, या तो वो उसके इक्वल होते हैं और या होते हैं ग्रेटर, <coughs> या उससे क्या होते हैं ग्रेटर। जैसे सेवन के मल्टीपल सेवन से स्मॉल तो एक भी नंबर नहीं आया, टू के मल्टीपल निकाले थे तो टू से स्मॉल एक भी नंबर नहीं आया, कोई और नंबर के आप मल्टीपल्स निकालो तो क्या होंगे, उससे स्मॉल नहीं होंगे, या तो वो उसके इक्वल होंगे या फिर उससे क्या होंगे, ग्रेटर होंगे। जैसे fourteen, twenty one, twenty eight, thirty five, forty two, आगे अप टू सोन चलते जा रहे हैं, यानी कि इससे बड़े ही आते जा रहे हैं, आगे आगे बढ़ते जा रहे हैं ये। और ये क्या होते हैं, या तो उस नंबर के इक्वल होते हैं या उससे ग्रेटर होते हैं। Thank you.